प्रोफेसर शशि, आपके पास एक स्पेसिफिक वजह से आ रहा हूँ। तो मेरे हिसाब से पोस्ट इलेक्शन जो देश में जो कुछ हुआ हुआ आ, हमारे पड़ोस में बहुत मतलब ये दस बीस साल में एक बहुत बड़ी क्राइसिस हुई है जो बांग्लादेश में हो रहा है। बांग्लादेश के मोहम्मद यूनुस की अगर आप वो वो सुन ले तकरीर जो उन्होंने स्टूडेंट्स के सामने अभी चार पाँच दिन पहले कही है, वो मैं आज उस पर शो भी किया है, मैं शायद शाम को उसमें लगेगा भी। वो स्पष्ट शब्द शब्दों में उन्होंने कहा, स्टूडेंट्स के बीच बोल रहे हैं, उन्होंने कहा है कि भाई देखो, अगर ये तुम वायलेंस नहीं छोड़ोगे, अगर तुम इस तरह की हरकत करोगे तो मैं इस पद पे नहीं रहूँगा, I will withdraw myself. ये जो अल्पसंख्यक हिंदू, और उन्होंने नाम लिया हिंदू, क्रिश्चियंस, बौद्ध, इनके ऊपर जो हो रहा है इसको तुरंत बंद करो, मैं इसको नहीं, ये हो सकता है। हम लोग एक नया बांग्लादेश बनाएँगे, हम एक अच्छा वो करेंगे, रा, राष्ट्र को एक अच्छे उस पर ले चलेंगे। वो सारी अपील उन्होंने की है। सरप्राइजिंगली मुझे, मैं इसलिए आपसे पूछ रहा हूँ कि मोदी जी जो जाके वहाँ अब की बार ट्रंप सरकार, वो हर जगह सरकार सरकार में इन्वॉल्व हो जाते हैं वहाँ के इलेक्शन में। <laughs> वो बांग्लादेश जो बहुत सेंसिटिव है हमारे, मतलब वहाँ हिंदू लोगों के ऊपर जैसा हो रहा है कि भाई हिंदुओं के मरे हैं, मंदिर, इस्कॉन का मंदिर और काली मंदिर टूटा है, मोदी जी बिल्कुल चुप है, मतलब बिल्कुल सांस खींच करके, जैसे होता नहीं मुँह पे उंगली रख के बैठ गए हैं। Why why he is not a player? भैया हमारे बगल की चीज है, हम उससे इफेक्टेड हो रहे हैं, शेख हसीना हमारे यहाँ बैठी हुई हैं, आपको नहीं लगता है कि प्रधानमंत्री स्तर पे कोई वक्तव्य वक्तव्य देना चाहिए? हमारा बांग्लादेश से दोस्त, दोस्ती है, इंडिविजुअल से हमारी दोस्ती नहीं है, हम तो बांग्लादेश हमारे दो देशों की दोस्ती है। मैं थोड़ा इस पे प्रोफेसर शशि एक बात करना चाहूँगा कि मोदी ji is also failing as as a, जो वो कहते हैं कि मेरा इंटरनेशनल जो है, मेरे सब दोस्त हैं, मेरी सबसे दोस्ती है, वहाँ पे भी आपको नहीं लग रहा है कि उनका कोई वक्तव्य नहीं आना थोड़ा हतोत्साहित करता है हम सबको?
नमस्कार। देखिए, सबसे दोस्ती का दावा का अर्थ होता है किसी से आपकी दोस्ती नहीं है और कोई आपको महत्व नहीं देता है, वरना अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में सबसे आपकी दोस्ती नहीं हो सकती, आप जानते हैं। और कोल्ड वार के जमाने में तो बिल्कुल दुनिया दो भागों में बटी थी और नॉन अलाइंड कंट्रीज जो हैं एक तीसरी दुनिया का निर्माण कर रहे थे और उसमें भारत जो है वो लीड कर रहा था। तो मोदी जी की राजनीति का दावा तो कुछ और होता है, यूक्रेन का वॉर रुकवा दिया, ये कर दिया और वगैरह वगैरह, लेकिन ये भी फैक्ट है कि मोदी जी कहाँ हैं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में? यूक्रेन और रसिया का वॉर या गाजा में जो कुछ हो रहा है, तो क्या उसमें उनकी कोई भूमिका? तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में मोदी की अपनी कोई भूमिका है नहीं।
अब ये बिल्कुल पड़ोस में जो जो कुछ हो रहा है और जिस प्रकार से एक चुनी हुई सरकार, मैं, मेरी एक बड़ी साफ़ समझ है कि लोकतंत्र को यदि आपको बचा के रखना है तो चुनावों के माध्यम से आपको आ, सरकारों के आ, जो है चुनाव या सरकारों को बदलने की प्रक्रिया को अपनाना होगा।
हुँ।
आप जानते हैं कि किसी भी देश में अगर एक बार सेना को मौका मिल जाए तो फिर वहाँ लोकतंत्र जो है स्थिर नहीं हो पाता है।
आसानी।
दुनिया के दुनिया के देशों का यदि अध्ययन करें, पाकिस्तान तो आपका हमारा पड़ोसी है ही। तो इसका मतलब है कि जो कुछ हो रहा है अब उसके ठीक है, शेख हसीना से भी जो गलतियाँ हुई हैं, क्योंकि जनतंत्र में आप जिस भी प्रकार का प्रतिपक्ष है आप उसको दबाने की कोशिश मत कीजिए और इसलिए प्रतिपक्ष को भी पूरा मौका दीजिए और निसंदेह जो है आप अपने सरकार की उपलब्धियों को गिनाइए और जनता में अपनी पहुँच बनाइए। तो ये संकट तो वहाँ है, लेकिन इसके बीच ये भी देख रहे हैं कि जो देखिए आपको याद होगा कि बांग्लादेश जो पाकिस्तान से एक स्वतंत्र देश के रूप में अलग हुआ और ठीक 1975 में 15 अगस्त को ही शेख मुजीब रहमान जो बांग्लादेश के आंदोलन के जनक थे, उनकी हत्या हो गई, परिवार के कई सदस्यों की हत्या हो गई और जिस प्रकार से वहाँ माहौल बन गया और उसके बाद से स्थिरता आई फिर गई, आई गई, ये चलता रहा। एक और चीज अब आप देखिए कि अभी जो कुछ हो रहा है उसमें जो उस समय के स्वतंत्रता के प्रतीक स्तंभ थे उसको क्यों गिराया गया? उसी प्रकार से शेख मुजीबुर रहमान की मूर्ति को नष्ट किया जाना किस बात का द्योतक है? ऐसा लगता है कि क्या आप पाकिस्तान से अलग होने की जो जो लड़ाई बांग्लादेशियों ने शेख मुजीबुर रहमान के नेतृत्व में लड़ी, क्या आप उससे इत्तेफाक नहीं रख रहे हैं? क्या आप चाहते हैं कि वो फैसला गलत था?
जी हाँ।
तो ये किस बात का प्रतीक है? अगर शेख हसीना से नाराज़गी भी जनता की है तो वो शेख हसीना तक ही वो नाराज़गी रहनी चाहिए ना। और अगर वहाँ से वो पलायन कर गई हैं, देश छोड़ करके निकल गई हैं, तो फिर ये मामला तो वहाँ रुक जाना चाहिए था। और मोहम्मद यूनुस जैसे नोबेल लॉरिएट को अगर ये कुछ ज़िम्मेदारी दी गई है तो आपको इस बात को मानना चाहिए। लेकिन अब इसमें देखिए सेना भी आ चुकी है, जो फंडामेंटलिस्ट फोर्सेस हैं वो भी सक्रिय हो गए हैं और तमाम, और आप जानिए कि इन देशों में जो कट्टरपंथी ताकतें हैं, खास करके जिस भी, अब यहाँ इस्लामिक देश के रूप में तो इस्लामिक कट्टरपंथी वो भी अपना हाथ साफ़ करने पर तुले हुए हैं। तो ये पूरे की पूरी कवायद में अब एक बात देखिए कि ये जनतंत्र के लिए भी खतरा, और खतरा हो गया।
हुँ।
Where is democracy in Bangladesh now? तो इसका मतलब है कि एक तो ये संकट है और दूसरी तरफ़ ये देखने की आवश्यकता होती है, जैसे कि भारत में भी जब आज़ादी मिली तो आज़ादी के छह माह भी नहीं गुजरे और स्वाधीनता आंदोलन के महानायक बापू की हत्या कर दी गई, गांधी की हत्या कर दी गई। कौन सी ताकतों ने हत्या की? वो भी कट्टरपंथी ताकतें थी, हिंदुत्व की कट्टरपंथी ताकतें। तो ये जो कहीं ना कहीं है, अगर गांधी की हत्या की तो क्या आप आज़ादी के विरोधी थे? क्या आप आज़ादी नहीं चाहते थे? फिर ये कहना कि गांधी की वजह से जो है मुसलमानों को या पाकिस्तानों को जो है आ, कोई डिस्टर्बेंस हो रहा है कहाँ? पचपन हज़ार रुपए पचपन करोड़ रुपए दिए गए और ये वगैरह। सवाल ये उठता है क्या क्या आप आज़ादी के विरोधी थे और थे? ये भी पक्ष में और स्टेटमेंट में आप देखेंगे तथ्यों के आधार पर प्रमाणित हो चुका है। तो ये जो कुछ बांग्लादेश में भी घटित हो रहा है, मुझे लगता है कि आखिरकार शेख मुजीबुर रहमान की मूर्ति क्यों तोड़ी गई? वो स्मारक को क्यों नष्ट किया गया? और जिस प्रकार से लूट, खसोट और तमाम आर्म्स वगैरह का प्रयोग हुआ और कट्टरपंथी ताकतों और अब जो है खास करके कुछ अल्पसंख्यक समूहों के ऊपर जो कुछ भी हमला हो रहा है, हालाँकि मेरी ये भी मान्यता है कि जितना हमला हो रहा है, उससे ज़्यादा हमले को भारत में वो ताकतें दिखाने की कोशिश कर रही हैं, क्योंकि उन्हें एक मौका मिल गया है कि देखिए हिंदुओं के साथ क्या हो रहा है बांग्लादेश में, और किसी की चिंता उनको नहीं है, हिंदुओं की चिंता वो कर रहे हैं। उनसे कोई एक सवाल तो करे, ठीक है, जो कुछ अल्पसंख्यकों के साथ बांग्लादेश में हो रहा है उसकी घोर निंदा होनी चाहिए, वहाँ प्रत्येक नागरिक की रक्षा होनी चाहिए, ये राज्य की ज़िम्मेदारी है। लेकिन क्या भारत में अल्पसंख्यकों के जीवन की रक्षा आप कर रहे हैं? आप किस प्रकार से अल्पसंख्यकों की भय में जीने की आपने स्थितियाँ निर्माण कर दी हैं? क्या नैतिक अधिकार है आप ये सवाल उठाने का? इस बात को भी समझने की जो है ज़रूरत है। अब रही बात मोदी जी, देखिए मोदी जी लगातार मुझे ऐसा लगता है कि धीरे धीरे वो शारीरिक दृष्टि से भी बहुत स्वस्थ नहीं है और मानसिक रूप से भी बहुत स्वस्थ नहीं है। तो ऐसी स्थिति में और जो अपेक्षा थी उन्हें 400 पार, उन्हें तो बहुत धक्का लग गया कि मोदी जी तमाम तरह की बातें उन्होंने की और इलेक्शन में जिस प्रकार का उन्होंने जो है भाषण दिया, तो उससे उनके मानसिक दिवालियापन को भी साफ़ देखा जा सकता है कि किस प्रकार का दिवालियापन है। और दूसरी तरफ़ जो परिणाम आए वो परिणाम भी बिल्कुल जो है, बस वो इसको कहते हैं कि वो खुद भी बाल बाल बचे। अभी ज़िक्र भी कर रहे थे शरद भाई, वो खुद भी बाल बाल बचे। बल्कि मुझे तो जब ये बनारस में उनके पक्ष में फैसला आया तो मैं दो पल के लिए विश्वास नहीं कर पाया, क्योंकि ज़मीन पर तो मोदी जी के पक्ष में वहाँ कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। हम लोग तो वहाँ बैठ करके जो है वो आ, कोशिश कर रहे थे कि भाई मोदी जी हारे, इसमें कोई डाउट नहीं है। नागरिक संगठनों की तरफ़ से ये लगातार प्रयास हो रहा था। तो निसंदेह जो है मोदी जी ज़मीन पे थे नहीं, लेकिन फाइनली वो किसी प्रकार से एक लाख बावन हज़ार वोटों से जीत गए।
और ऐसी स्थिति में मोदी जी अभी सदमे से पूरी तरह निकल नहीं पाए। आप देखेंगे तो वो सदमा है। स्वयं भी हार जाने का जो डर सता रहा था 400 पार की बात बहुत दूर की कौरी हो गई थी। और अब जो उनकी स्थिति है कि किसी प्रकार से सरकार बना करके वो किस प्रकार से दोनों कंधों पे सवार हो करके और उस बैसाखी को, एक बैसाखी अगर निकलने की कोशिश करे तो दूसरे को दूसरे को तो तो ये उनकी बड़ी दयनीय स्थिति है। और इसीलिए देखेंगे कि उनके जो बोल होते थे, वो बोल कहाँ है? वो बोल भी नहीं है। और अब कैसे विपक्ष के नेता के साथ बैठ करके चाय पीनी पड़ रही है, अध्यक्ष की कुर्सी तक साथ जानी पड़ रही है तो ये तमाम उनके लिए एक मानसिक सदमा है, वो बहुत सदमे में है। ओवरऑल उनके जब स्टडी करेंगे, अब रही बात कि वो बांग्लादेश में वो कहते हैं ना कि भय गति सांप छुचुंदर केरी, उनकी स्थिति ये हो गई कि क्या स्टेटमेंट दें। अगर स्टेटमेंट देते हैं और वो शेख हसीना के पक्ष में जाए स्टेटमेंट तो संकट, और यदि वो कोई ऐसा स्टेटमेंट दें जिस स्टेटमेंट के कारण बांग्लादेश में जो है आ, लगे कि हम बांग्लादेश में जो कुछ हुआ है उसमें हमारा भी हाथ है या हम चाहते थे कि ऐसा हो जाए, तो ये अब नरेंद्र मोदी तो तय ही नहीं कर पा रहे हैं, बल्कि उनके जो तमाम जो थिंक टैंक के लोग हैं, पता नहीं कौन लोग हैं जो भी हैं, मैं मानता हूं कि जो थिंक टैंक के लोग हैं वो भी तय नहीं कर पा रहे कि क्या करें, और इसीलिए वो चुप भी साध लेते हैं। और आप ऐसा भी जानते हैं कि जब भी कोई ऐसा समय आता है तो वो चुप हो जाते हैं, कोई स्टेटमेंट नहीं देते हैं। मणिपुर पर भी आपने देखा कितने लंबे समय तक, और किसानों के आंदोलन में भी आपने देखा, जब हमारी महिला पहलवान आंदोलन कर रही थी, एकदम चुप्पी साध लेते हैं, बोलते ही नहीं है, उन्हें ऐसा लगता है कि बोलूंगा नहीं। तो मुझे लगता है कि बांग्लादेश पर भी उनकी अभी स्थिति यही है कि वो बोलने की स्थिति में नहीं है। लेकिन ये तय है कि जो कुछ बांग्लादेश में घटित हो रहा है उसके लिए आप अगर वहां के कट्टरपंथियों की जिस प्रकार से आलोचना करेंगे तो आपके तरफ भी एक उंगली उठेगी कि भारत जैसे देश में, धर्मनिरपेक्ष देश में अगर नागरिक और अल्पसंख्यक नागरिकों के साथ कुछ सलूक, जो बदसलूकी हो रहा है, जो उनके अंदर भय का वातावरण पैदा किया गया है, तो ये क्या मॉरल राइट है? तो इस बात को भी समझने की आवश्यकता है। और मुझे लगता है कि ये ये, ये भी एक सच है कि कट्टरपंथी ताकतें हर जगह वो सक्रिय होने, चाहे वो हिंदू कट्टरपंथी हैं या मुस्लिम कट्टरपंथी, वो, और ये किसी भी जनतंत्र के लिए यानी लोकतंत्र के लिए ये कोई बहुत संकेत नहीं है। मुझे लगता है कि बांग्लादेश में मोहम्मद यूनुस, हम अपेक्षा करेंगे कि वो अगर जन वहां जो कुछ हो रहा है और जिस प्रकार की हिंसा हुई है उसको रोकें, उसको रोकने में कामयाब हो, बांग्लादेश स्थिर हो और पुनः लोकतंत्र के रास्ते पर आए, हम तो यही अपेक्षा करते हैं। धन्यवाद।